नमस्कार, आज मैं आपको ओटी में ये पेशेंट का लाइव thyroid nodule surgery दिखाने जा रहा हूँ, पर ये कोई साधारण सर्जरी नहीं है। इसमें हम ये पेशेंट को इसका करियर बनाने में मदद करेंगे, इसका थायराइड की गांठ को ट्रीट करके बिना किसी सर्जरी, बिना किसी ब्लेड, बिना किसी स्कार के, ताकि ये अपना सिंगिंग करियर आगे ले जा पाए। हम में से बहुत मिडिल क्लास लोगों की तरह ये एक एवरेज वर्किंग आईटी प्रोफेशनल है, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है इसके सिंगिंग में। इंस्टाग्राम पे ये पार्ट टाइम वीडियोस डालता था। कुछ कंपोजर्स ने इसका वीडियो, इसकी आवाज़ नोटिस की और इसे ऑफर दिया कि हम आपके साथ कुछ प्रोजेक्ट्स करना चाहते हैं। अब इसका प्रॉब्लम ये था कि इसके गले में एक लंप है। इंस्टाग्राम वीडियोस में तो टर्टल नेक्स या फिर स्कार्फ्स और मफलर से इसने वो छुपा लिया, पर अब जब लाइव रिकॉर्डिंग का टाइम आएगा और अगर ये सक्सेसफुल हो गया तो इसे बहुत डर था कि आगे वो कॉस्मेटिक लंप, वो जो गांठ दिख रही है गले में, वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी और उससे शायद इसका करियर शुरू होने के पहले ही ख़त्म हो जाए। ये बहुत सर्जन्स के पास गया पता करने कि ऐसी कोई सर्जरी है जिसमें कोई निशान ना आए, जिसमें लेट से होठ के नीचे से या कान के पीछे से ये गांठ को निकाला जा सके। इसने बहुत पढ़ा था इन सब टेक्निक्स के बारे में, लेकिन सर्जन्स ने बताया कि आपका nodule काफ़ी बड़ा है, ऑलमोस्ट 24 एम एल का है और इसलिए बहुत मुश्किल होगा ये टेक्निक्स करना, आपके लिए ओपन सर्जरी best है। सर्जरी के बाद जो recovery पीरियड लगता 2-3 हफ्ते का, जो एक स्कार आता जो कई महीनों तक शायद ज़्यादा प्रोमिनेंट दिखता, सेटल होने के बाद भी ऑफकोर्स स्कार तो दिखता ही, एंड जो लाइफ लॉन्ग गोलियां खाने का रिस्क था थायराइड लेवल्स और कैल्शियम लेवल्स के लिए, ये सबसे ये इतना डरा अपने आगे के करियर को लेके, जो एक्चुअली इसका पैशन था, कि इसने और रिसर्च करना चालू किया कि कैसे नेचुरली इसको रिवर्स कर सकते हैं। होम्योपैथी, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी, डाइट, हज़ार चीज़ें फॉलो करने के बाद कोई सक्सेस नहीं मिल रहा था। तब जाके किसी तरह ये हमारे वीडियो पे स्टम्बल हुआ। यूट्यूब पे इसने हमारी टेक्निक पढ़ी और देखी, thyroid nodule ablation. ये बहुत स्केप्टिकल था कि क्या ये ऑथेंटिक ट्रीटमेंट है, कहीं ये होक्स तो नहीं है, क्या ये सच में काम करती है। इसने इतना ज़्यादा रिसर्च कर डाला कि जब ये मेरे पास आया, ये मुझसे ऐसी चीज़ें डिस्कस कर रहा था कि सर आप हाइड्रोडिसेक्शन एडिक्वेट अमाउंट में करोगे ना, ताकि सारे मार्जिन आप जला पाओ बिना मीडियन गैंग्लियन को जलाने के रिस्क के, यानी कि आसपास के क्रिटिकल स्ट्रक्चर्स। मैं बहुत सरप्राइज हुआ कि किसी पेशेंट से मैं ऐसे बात कर रहा हूँ जैसे वो एक मेडिको हो और उसे ये सारा नॉमेनक्लेचर पता हो। एनीवेज, एक छोटा चैलेंज ये था कि इसने अपनी आईटी से बचाई हुई बहुत सारी सेविंग्स अपने करियर के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंटेशन और कुछ पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट्स के लिए डाल दिया था, फ्यूचर पोटेंशियल देखते हुए। और अब इसके पास ऑफकोर्स मेडिक्लेम तो लिया नहीं था और इनफ पैसे नहीं थे कि ये अफोर्ड कर सके ये ट्रीटमेंट। तब हमने इसे वर्कशॉप का ऑप्शन दिया कि कैसे हम वर्कशॉप में यही इलाज जो नॉर्मली 1,70,000 2 लाख का है, हम कोशिश कर सकते हैं कि 25 से 50 हज़ार में पूरा कर दे, जिसमें सिर्फ बेयर मिनिमम हॉस्पिटल कॉस्ट और बेसिक एंटीना कॉस्ट कवर हो जाए, एंड उससे उसको ये सेम procedure बहुत सब्सिडाइज रेट में हो जाएगा। और फिर क्या था, बेसिक वर्कअप के बाद जब हमने देखा कि गांठ बिनाइन है, नॉन कैंसरस है, हमने डिसाइड किया कि इसका thyroid ablation करेंगे, जो इस वीडियो की शुरुआत से आप देख ही रहे हो।
एब्लेशन procedure सिंपल था। एक पतली सी सुई से हमने सुन किया स्किन पे और गांठ के कोने तक, ताकि इसे जब एक्चुअल एब्लेशन करेंगे तो बिल्कुल ही कुछ पता ना चले। उसके बाद हमने एक स्पेशल हाइड्रोडिसेक्शन टेक्निक की, यानी कि गांठ और आजू बाजू के क्रिटिकल स्ट्रक्चर्स के आसपास काफ़ी सलाइन इंजेक्ट किया ताकि गांठ पानी में तैर जाए जो हम इंजेक्ट कर रहे हैं सलाइन में, और आजू बाजू के क्रिटिकल स्ट्रक्चर्स से दूर हो जाए। इसका फ़ायदा ये है कि जब हम एक्चुअली गांठ को जलाएंगे तो वो आजू बाजू वाले स्ट्रक्चर्स को, जैसे कि voice nerve, recurrent laryngeal nerve या मीडियन गैंग्लियन जो आँखों को संभालता है, इनमें कोई इफेक्ट ना हो। इसके बाद ये गांठ के सेंटर में अगर आप देखेंगे आपको एक पिच ब्लैक एरिया दिखेगा, काला एरिया, वो है पानी या कोलॉइड फ्लूइड, ओल्ड ब्लड। तो सबसे पहले हम एक नीडल ले गए पानी में और सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया ताकि जब हम जलाए तो अननेसेसरी पानी में हीट वेस्ट ना हो, वाटर वेपर ना बने। और जैसे ही वो ख़त्म हुआ पूरी गांठ कोलैप्स हो गई। फिर हम अपना माइक्रोवेव स्पेशल एंटीना ले जाकर पूरी तरह गांठ को जला पाए। स्टेप बाय स्टेप इस पूरे टेक्निक को मूविंग शॉट टेक्निक बोलते हैं। ये टेक्निक से हमने गांठ के कोने कोने को जलाया, सॉलिड एरिया को, जिससे गांठ डेड हो जाए और धीरे धीरे जब शरीर देखेगा ये गांठ डेड है वो उसे एब्जॉर्ब करके बिल्कुल सिकुड़ के गायब कर देगा, एक छोटा सा स्कार बना के रख देगा। पेशेंट बहुत खुश हुआ क्योंकि हमने इसे बताया था कि सिकुड़ने में छः से नौ महीने लगेंगे, लेकिन उसने देखा कि तुरंत सिकुड़ चुकी है। लकीली क्योंकि वो सारा पानी एब्जॉर्ब किया था तो चौबीस एम एल की गांठ हार्डली पाँच या छः एम एल की बन गई और बाहर से दिखना बंद हो गई। अगले दिन एंड स्पेशली 48 आवर्स बाद उसने हमें कॉल किया, कहा सर जो छोटा सा भी एक होल दिख रहा था नीडल का वो भी पूरी तरह गायब हो चुका है और एक्चुअली procedure स्कारलेस है एंड जीरो recovery टाइम है। वो इतना खुश था कि procedure होते ही अगले दिन से वो अपना रियाज शुरू कर पाया। वॉइस चेंज का रिस्क तो दूर, एक दिन के लिए भी उसे आवाज़ में थोड़ा भी खुरदुरापन या नमी महसूस नहीं हुई। तो दोस्तों हम कंटिन्यूस लाइव वीडियोस शेयर कर रहे हैं आप लोगों के अवेयरनेस के लिए, ताकि आप भी रियलाइज़ करो कि कितने अच्छे मिनिमली इन्वेसिव ऑल्टरनेटिव्स हैं सर्जरी के बदले, जो पूरी तरह एक thyroid nodule को, स्पेशली अगर वो नॉन कैंसरस है, ठीक कर सकते हैं, cure कर सकते हैं, बिना किसी ब्लेड के यूज़ के, बिना किसी स्कार या निशान के, कोई लाइफ लॉन्ग दवाई खाने की ज़रूरत नहीं, कोई वॉइस चेंज का रिस्क नहीं। इससे अच्छा और सेफ एफिकेशियस ऑल्टरनेटिव नहीं मिलेगा आज thyroid nodule के ट्रीटमेंट के लिए, स्पेशली अगर वो नॉड्यूल बहुत बड़ा नहीं है, छोटा है और ट्रीटेबल है एब्लेशन से। ऑफकोर्स अगर बड़ा है तो मल्टीपल सेशन में ये सेम ट्रीटमेंट किया जा सकता है। अगर बहुत बड़ा है या मल्टी नॉड्यूलर गोइटर है, बहुत सारी गांठें हैं, तो आज और ऑल्टरनेटिव्स है जैसे थायराइड एम्बोलाइजेशन, जिसमें एंजियोग्राफी द्वारा जाकर हम वो गांठों को ख़त्म कर सकते हैं, उसका फ्लो बंद करके। बट येस, पॉइंट ये है कि इन पेशेंट की तरह मैं आप सबसे आग्रह करूंगा कि आप थोड़ा खुद रिसर्च कीजिए इन टेक्निक्स के बारे में। आज भी कुछ पेशेंट्स का मैंने कल मैसेज देखे कि मैंने दिल्ली में ढाई लाख रुपए लगा दिए ये ट्रीटमेंट में और मुझ पर काम ही नहीं की, ये ट्रीटमेंट तो वेस्ट है। मुझे लगता है ये बहुत ही इरेशनल कंक्लूजन है। जस्ट because किसी पेशेंट ने अपेंडिक्स का ऑपरेशन कराया और वो अनसक्सेसफुल हुआ, इसका मतलब ये नहीं है कि अपेंडिक्स का ऑपरेशन नहीं करना चाहिए। अगर हर कोई ये कंक्लूजन पे आ जाए उस एक्सपीरियंस के बेसिस पे, तो बहुत लोगों की जान चली जाएगी अपेंडिक्स के रप्चर से या अपेंडिक्स फटने से। आज भी हम जानते हैं कि कोई भी सर्जरी का एफिकेसी रेट 95 प्लस होना चाहिए और complication rate one to two percent हो तो वो बहुत ही अच्छी सर्जरी है। Benefits outweigh the risk by hundred fold, यानी कि जो फ़ायदा है वो नुकसान से सौ गुना बेहतर है। ठीक है, किसी केस में फेलियर होगा, किसी केस में कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, पर मैक्सिमम केसेस में लाभ मिलेगा। और रही बात आ, पैसे खर्च करने की, तो मैं मानता हूँ अगर इतना हैवी कॉस्ट खर्च किया और उसके बाद फेल हो जाए तो दुख तो होता है। इसलिए हर बार जो मैं कहता हूँ आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज़ प्लीज़ अपना एक मेडिक्लेम अच्छा लेके रखिए ताकि जेब से पैसा ना खर्च करना पड़े, फेल भी हो। हमारे कुछ पेशेंट्स ऐसे हैं जिनका हमें तीन सेशन करना पड़ा, इतना बड़ा गांठ था, लेकिन क्योंकि उनके पास मेडिक्लेम था, तीनों सेशंस पूरी तरह कैशलेस हुए, उन्हें अपने जेब से एक रुपया नहीं खर्च करना पड़ा। तो I hope ये वीडियो ने बहुत हेल्प किया। जो बड़ी गांठ की हमने बात की थायराइड एम्बोलाइजेशन टेक्निक की, उसका लाइव डेमो का लिंक दे रहा हूँ और लाइव डेमोज thyroid ablation के दे रहा हूँ, ये देख के आप और जानकारी ले सकते हो। एंड I hope इस ये वीडियो बहुत हेल्प करेगा। प्लीज़ अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।